सो गाइस नमस्ते मेरा नाम बदत सोनी है और मैं डिश्टल हब से हूँ गाइस तो मैं आज आपको रियल्मी के न्यू प्रोडेक्ट के बारे में बताना चाहूंगा जो कि रियल्मी ने न्यू प्रोडेक्ट लॉंच किया है रियल्मी 10 प्रो 5G तो लेट्स अन्बॉक्सिंग कि अधुन है तो आपने देखते है की रियल्मी ने कैसमें टिजाइन दिया है और क्या न्यूंडिस्में इनोवेशन किया है इसवांकि स्बार और सिछ्डल कैस में काफिको लिए किस का ओलेटी का केस दिया है इसके अदर सफे वाद में हम देखते है अंद फोउन के अंए और क्या मिलता है बॉक्स में चार्जर जो की कंपनी 33 वाट का चार्जर देती है इसके अंदर एंड एक्ट युस्वी युस्वी केबल इसमें आपको कंपनी देती है अब हम देखेंगे के फोन इस फोन में क्या डिजाइन कंपनी ने दिया है काफी बैटर लुक्स वाइस काफी बैटर है आजकल डिजाइन जो है वो काफी ज्यादा ट्रेंड में है तो रियल्मी ने भी अपने फोन के 10 प्रो 5G के साथ में जो है वो डिजाइन के अंदर हाइपर स्पेस डिजाइन दिया Pro Max के साथ में भी अगर मैं compare करूं तो उसका जो bezel है वो 2 mm का आता है इसमें 1 mm का bezel आपको मिलता है अगर हम इसके display की बात करें तो इसमें आपको 6.72 इंचिस की full screen display मिलती है जिसका screen to body ratio जो है वो 93.76% आपको मिलता है जहां दूसरी brand आपको इस price segment में 90 Hz, 60 Hz की display आपको provide करती है वहां Realme 10 Pro 5G आपको उसी price segment में 120 Hz का display with 6 levels of adjustment provide करता है इसका benefit अगर मैं आपको बताना चाहूं तो अगर इसका benefit जो है वो यह होगा कि जहां आप books read कर रहे हैं, video play कर रहे हैं, gaming कर रहे हैं तो यह automatically जो है वो adaptive mode पे 30 Hz, 60 Hz और gaming mode में जो है वो आपको 90 अबोव भी आपको support करेग इसका जो brightness है, वो 600 nits level का brightness है इसका इतना ही नहीं उसके अलावा यह जो है वो blue light certified भी है, जो की blue light certified, TOV real light certified है, आपकी eyes को भी जो है वो protect करता है, मेरको देखने में तो काफी जादा light weight लग रहा है, I think 190 gram something है, और काफी जादा slim भी लग रहा है, मेरको यह handset 8.1 mm इसका जो है इसके camera की बात करते हैं, तो इसमें आपको मिलता है dual camera setup, अगर इसके main camera की मैं अगर बात करूं तो इसमें आपको 108 megapixel का large aperture dual camera मिलता हो, इतना ही है, इसके साथ में आपको काफी सारे modes में मिलता है, जैसे macro lens हो गया, super night escape mode हो गया, group portrait photos भी इसमें आपको मिलता है, तो काफी साद यूनिक है, अगर हम इसके selfie front camera की बात करें तो इसमें आपको 16MP का front camera मिलता है, with AI beauty effects वगर, वो भी सारे modes आपको इसमें भी मिलता है, आई हम एक selfie देखते है, इसका जो है फोटो आता है, पिक्चर आता है, वाव, इस रियली वेरी नाइस, इसका जो फोटो है, काफी इसमें lag-free एकनम video और streaming आपको lag-free मिलेगा, काफी ज्यादा smoothness वर्क करेगा, इसमें आपको 5000 mh की बैटरी मिलती है, इसमें आपको इसके अंदर 33W का super dark charger मिलता है, आपका phone से for 0-50% only 30 minutes में आपको चार्ज करेगा, side-mounted fingerprint sensor मिलता है, जो की काफी ज्यादा fast work करता है, इतना ही इसमें आपको Android 13 मिलता है, और प्लस Realme का latest UI 4.0 मिलता है, आप अपने इसापसे इसको applications को वगर customize भी कर सकते है, इस model को purchase करने के लिए 3 colors इसमें available आपको मिल जाता है, hyperspace, gold आता इसके अंदर, nebula blue मिलेगा आपको इसमें, और dark matter इसमें आपको color मिलेगा, ये 3 colors में available है, so guys I hope कि आप सभी लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा, please like